यौन उत्पीडन मामले में करीब 11 सालों से जेल में बंद आसराम बापो की रिहाई की मांग को लेकर मंगलवार कुम रधाबाद में कलेक्ट्रेट पर आसराम बापो के अनुगाईयों का हुजूम दिखाई दिया इस दुरान आसराम बापो के वक्तों ने उन्हें निर्दोश बताते हुए उनके रिहाई की मांग को लेकर जमकर नारेबाजी की इसरान आशाराम बापू के अनुवाई आशाराम बापू को आजात करो भी सपोर्ट आशाराम बापू जस्टिस इस्टिल एविडेट के स्लोकल लिंगी तक्तिया दिखाई थी इसलिए उनको इजट के सार रिहाई मिलनी चाहिए सातिनों ने महावारत और रमाड का उधारन देते हुए कहा कि अगर हमारी मांगे नहीं मानेगे और बापू को रिहा नहीं किया गया तो कुछ भी हो सकता है हमारी मांग है कि बापू जी को अभी तक 11 वर्च में एक दिन का भी पैरल तक नहीं कि गया इलाज के लिए हम चाहते हैं कि बापू जी को तुरंत इलाज के लिए आयरवेदिक इलाज के लिए पैरल दी जाए और बापू जी को अगर आपकी मांग पूरी नहीं होती है तो आगे आपका क्या कदम रहेगा फिर हमारे सादक तुर सी स्वतंत्रे आगे आगे आप सी बिस्वास हैं जडरूर सुनी जाएगी यह कर देखम सैंजनाओ भी प्रात्र है माध में में भागवानने रन्वान जी को बेथा घृसांति लेकिन वह उनकी मांग नहीं स्विगार गई तो फिर उनका क्या हाल हुआ है ऐसे हम सरकार और निया यह नहीं से प्रातना करए हैं तो आगे पिर फिर फिर अगयानु